हाय फ्रेंड्स, आप मेरे लेटेस्ट अपडेट्स अपने मेल में पाने के लिए youtube dot com slash Hindi tech tuts type करके यहाँ सब्सक्राइब बटन प्रेस करिए। अगर आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करोगे तो हर दिन मैं जो कुछ भी लेटेस्ट अपडेट्स लाता हूँ ना, वो सीधा आपके मेल पर आ जाएंगे। फ्रेंड्स, आज के इस video में हम लोग Paytm के बारे में समझेंगे। ऑलरेडी Paytm के बारे में मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाया था, कैसे मनी को विड्रा करते हैं, यानी बैंक में विड्रा करते हैं, कैसे मनी को ऐड करते हैं। पर आजकल देखिए ये बहुत ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि बड़े नोट्स सारे बंद हो चुके हैं, कहाँ पर भी आपको पैसे नहीं मिल रहे हैं। बहुत सारे प्लेसेस में देखिए, यहाँ देखिए गपचुप की बंडी है, ये गपचुप बंडी वालों ने वालों ने भी Paytm मनी आप एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया है। ठीक है, इस तरह आप कहाँ पर भी देखोगे ना, बहुत सारे बड़े बड़े शॉप्स में भी आपको ये देखने के लिए मिल रहे हैं, बंक्स पर भी देखने के लिए मिल रहे हैं। ठीक है, तो आपको ये Paytm की जानकारी होना चाहिए और इसको इस्तेमाल करना भी कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत आसान है। आप इस पे अकाउंट बनाना चाहते हो तो Paytm डॉट कॉम पर भी जाकर बना सकते हो, या अपने मोबाइल पर गूगल प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, उस ऐप का नाम क्या है, Paytm. Paytm डालकर आप एक्सेप्ट कर लीजिए, यानी रजिस्टर कर लीजिए। रजिस्टर करने के बाद देखिए इस पर पैसे कहाँ से आएंगे, पैसे कहाँ से आएंगे, बैंक में से। बैंक में से इसमें ऐड करना है और जहाँ पर भी आप जाते हो उन लोगों को ट्रांसफ़र करना है। कैसे ऐड करते हैं, देखिए यहाँ ऐड मनी है ना, इस पर जाइए। इस पर जाने के बाद देखिए आपको जितना भी अमाउंट ऐड करना है यहाँ डाल दीजिए। ठीक है, जैसे मैं यहाँ दोबारा से Paytm ओपन करता हूँ। ओपन करके देखिए यहाँ मैं फ़िलहाल एक सौ रुपये ऐड करने की कोशिश करता हूँ। डालकर यहाँ ऐड मनी प्रेस करता हूँ। ऐड मनी प्रेस करते ही आपको यहाँ आपके बैंक डिटेल्स पूछेगा, यानी आप किसके ज़रिए अमाउंट ऐड करना चाहते हो, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग। ठीक है, जो भी आप आ, जिसे भी आप ऐड करना चाहते हो वहाँ दे दीजिए। जैसे देखिए यहाँ इस तरह का मेरा स्क्रीन खुल चुका है। इसमें देखिए यहाँ saved account, saved saved account है ऑलरेडी, मेरा अकाउंट ऐड है इस पर। यहाँ डालकर मैं यहाँ अपना कोड डालकर पे नाउ पर प्रेस करता हूँ। पे नाउ पर प्रेस करते ही क्या होगा, मेरे अकाउंट में से एक सौ रुपये कट जाएंगे और मेरे Paytm के वैलेट में आ जाएंगे। ठीक है, तो इसके लिए आपको आपके आ, वो सब डालना होगा, क्या कहते हैं आपका डेबिट कार्ड का नंबर और एक्सपायरी डेट और सीवीवी नंबर डालकर कर सकते हो। देखिए आ, आया है नहीं देखने के लिए क्या करोगे, पासबुक है ना, वहाँ पासबुक पर जाकर देखिए मैं यहाँ कब तेरह तारीख को तीन बजे अभी क्लास बोल रहा हूँ ना, अभी देखिए एक सौ रुपये को ऐड कर चुका हूँ। इस तरह आप देख सकते हो। ठीक है, और देखिए आपको यहाँ और भी ऑप्शन देखने के लिए मिले मिल रहे हैं। जैसे आप इसको रिटर्न भी करना चाहते हो तो बैंक पर रिटर्न भी कर सकते हो, रिटर्न टू बैंक प्रेस करके। ठीक है, तो आपको देखिए यहाँ पेड का ऑप्शन, कहाँ कहाँ आपने पे किया है मनी, कहाँ से आपको मनी रिसीव हुआ है और कब कहाँ कहाँ से ऐड किया है, ये सब आप डाल सकते हो। रिटर्न टू बैंक डालकर आप रिटर्न भी कर सकते हो। देखिए यहाँ send money to bank press करके यहाँ से भी आप सेंड कर सकते हो। और भी कुछ पैसे चाहते हो तो add money to wallet press करोगे तो और भी ऐड हो जाएंगे। ठीक है, तो ये तो हो गया। बाद में देखिए आप कैसे पे करोगे, पे करने के लिए आपको देखिए यहाँ आप बहुत सा ऑप्शन है। और देखिए आप इस मनी को mobile recharge करने के लिए, बस टिकटों के लिए, फ़्लाइट टिकट्स बुक करने के लिए, ट्रेन टिकट बुक करने के लिए, बिल्स भरने के लिए, शॉपिंग करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, जो मनी ऐड किया है ना उसके ज़रिए ऑनलाइन शॉपिंग के लिए, ठीक है। नहीं तो देखिए आप किसी कहाँ पर भी जाकर पे करना चाहते हो तो पे भी कर सकते हो, ठीक है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ देखिए आपको पे का ऑप्शन है ना, इसको प्रेस करिए। इसको प्रेस करने के बाद आप जिस भी नंबर को मनी पे करना चाहते हो उसका नंबर पर देखिए क्यूआर कोड रहेगा, उस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हो, उसके बारे में बताता हूँ। यहाँ देखिए आप मोबाइल नंबर डाल दीजिए, जिसको भी पे करना चाहते हो ऐसे कुछ भी नंबर डाल दीजिए, उनका जितना भी अमाउंट भेजना चाहते हो उनके मोबाइल नंबर पर डालकर सेंड बटन प्रेस कर दीजिए, ठीक है। बहुत जल्दी चला जाएगा, एक मिनट के अंदर अंदर उनका ये अमाउंट पहुँच जाएगा, उनके Paytm के वॉलेट पर चला जाएगा। बाद में वो लोग बैंक विड्रा कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देखिए क्यूआर कोड के ज़रिए, ठीक है, तो आप ये स्कैन क्यूआर कोड किस लिए इस्तेमाल करते हैं, देखिए आप समझिए आपके पास कोई एक शॉप है, ठीक है, तो आप वहाँ दुकान के आगे एक क्यूआर कोड लगा सकते हो। उसके लिए यहाँ नीचे प्रोफाइल पर जाइए, जाने के बाद यहाँ माई Paytm कोड है ना, उसको टैप करते ही आपके पास इस तरह का एक क्यूआर कोड आ जाएगा। आपको करना क्या होगा, इसको प्रिंट आउट निकालना है। प्रिंट आउट निकाल के आपके दुकान के सामने लगाना है। लगाने के बाद जो कोई भी बंदा आपको अमाउंट पे करना चाहता है ना, तो वो क्या करेगा, वो अपने जो कोई भी मोबाइल है ना, मोबाइल ओपन करेगा। मोबाइल ओपन करने के बाद देखिए यहाँ उसके मोबाइल पर पे नाउ का बटन है ना, हम लोगों ने अब देखा था ना पे नाउ का बटन, उसको ओपन करते ही वो क्यूआर कोड स्कैन करने के लिए कहेगा। जैसे देखिए मैं यहाँ पे now press करते ही क्यूआर कोड स्कैन करने के लिए कह रहा है। इसे क्यूआर कोड स्कैन करते ही आ, उसका ऑटोमेटिक एड्रेस आ जाएगा, आपको अमाउंट डालकर सेंड करना है। ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। तो आप देखिए किसी को रिक्वेस्ट भेजना चाहते हो, यानी मुझको इतना मनी चाहिए आप भेज दीजिए, ठीक है, इस तरह रिक्वेस्ट करना चाहते हो तो उसके लिए भी इसमें एक ऑप्शन अवेलेबल है। उसके लिए देखिए आपको यहाँ एक्सेप्ट पेमेंट है ना, इस पर जाइए। इस पर जाने के बाद आप जिसके जिसका मोबाइल नंबर डालना चाहते हो वहाँ डाल दीजिए। ऊपर डालना चाहिए एक्चुअली, मैं यहाँ नीचे डाल रहा हूँ। ऊपर मोबाइल नंबर डालकर उन लोगों का क्या कहते हैं आ, कितना अमाउंट चाहिए वो अमाउंट डालकर रिक्वेस्ट मनी प्रेस करोगे ना तो उनके पास एक रिक्वेस्ट चला जाएगा, ठीक है। तो अगर वो एक्सेप्ट करते हैं तो उनके वैलेट में पैसे होते हैं तो आपके वैलेट में वो पैसे जमा हो जाएंगे। जो पैसे आपके अकाउंट में होते हैं ना उसको आप विड्रा करना चाहते हो तो क्या करोगे, यहाँ देखिए आपको पासबुक है ना, इस पर जाइए। इस पर जाने के बाद देखिए आप सेंड मनी टू बैंक है ना, इस पर प्रेस करिए। सेंड मनी टू बैंक पर प्रेस करके यहाँ देखिए जितना भी अमाउंट है उसको ट्रांसफ़र कर सकते हो। उसके लिए देखिए आपको यहाँ ट्रांसफ़र पर प्रेस करना होगा। यहाँ देखिए अमाउंट कितना डालना चाहिए, सौ से पाँच हज़ार तक आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। आप यहाँ अमाउंट डाल दीजिए, ठीक है। डालने के बाद देखिए यहाँ क्या पूछ रहा है, यहाँ आपको कुछ चार्जेस भी लगेंगे, ये मनी ट्रांसफ़र करने के लिए बैंक अकाउंट पर कुछ नॉमिनल चार्जेस भी लगेंगे, इस तरह बोल रहे हैं। आप ट्रांसफ़र करके देखिए, बाद में account holder name, account number, IFSC code डालकर सेंड बटन प्रेस करोगे तो आपके अकाउंट में पैसे जमा हो जाएंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा video पसंद आया तो लाइक बटन प्रेस करिए, फेसबुक के जरिए, ट्विटर के जरिए, गूगल प्ले के जरिए इस video को शेयर करिए। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना मत भूलिए। Thank you.